Welcome to the Natives. इस वीडियो में हम देखेंगे, हमें दिया है नाइन, नाइन की पावर टू एंड टू की power four x minus one upon five, इन सब के इक्वल है थ्री। तो हमें फाइंड करना है what is the value of x. We need to find of value of x. तो चलिए शुरू करते हैं। हम नाइन को लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, तो इसको लिख सकते हैं थ्री की पावर टू। तो हम नाइन को लिख सकते हैं थ्री की पावर टू, तो हम लिख देते हैं। हम लिख दिए नाइन की जगह पुट किया हमने थ्री की पावर टू एंड इसका होल पावर जो होगा वो टू, और उसके ऊपर हमें दिया है टू की पावर जो है वो है four x minus one upon five. तो अब हम देखें, अब हम इसको ये लिख सकते हैं, ये जो पावर टू है इसको हम इस पावर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, दोनों पावर मल्टीप्लाई हो जाएंगी। तो ये आएगा थ्री की पावर टू इंटू टू की power four x minus one upon five, ये आ जाएगा। तो हम देखेंगे यहाँ टू की पावर वन है और यहाँ टू की पावर है फोर एक्स माइनस वन। तो जब हमारे बेस इक्वल रहते हैं, यहाँ पे बेस हमारे दोनों टू हैं और बेस इक्वल होते हैं तो जो पावर रहती है वो ऐड हो जाती है। अब हमारी ये बेस टू एंड टू समान है तो हमारी घातें क्या हो जाएंगी, जो हमारी पावर है वो ऐड हो जाएगी, तो उसको ऐड कर लेते हैं। तो पावर क्या है one and four x minus one upon five, तो one plus four x minus one upon five इसको लिखा तो यहाँ कर लिया हमने एल सी एम फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई फाइव, तो यहाँ एल सी एम लिया हमने फाइव, तो ये हो जाएगा हमारा five plus four x minus one, this is equal to four x, five में से वन जाएगा फोर बचा अपॉन फाइव, मतलब थ्री की पावर टू की पावर दिस हम इसे लिख सकते हैं। चलिए लिख देते हैं। अब ये जो हमारी पूरी टर्म है ये, ये किसके इक्वल है, ये इक्वल है थ्री के, तो हम लिख देते हैं इक्वल टू थ्री। अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे हमारा ये जो थ्री है और ये थ्री है, जब इक्वल के दोनों साइड बेस इक्वल हैं तो इनकी पावर भी आपस में इक्वल होंगी, और यहाँ थ्री की पावर है वन, तो हम लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं टू की power four x plus four upon five equal to one, क्योंकि यहाँ जो है थ्री की पावर ये है और यहाँ थ्री की पावर वन है, दोनों आपस में इक्वल होंगी क्योंकि बेस समान है। तो अब हम दोनों साइड क्या करते हैं, यहाँ पे टू है, ये टू है और यहाँ पे वन है, दोनों बेस इक्वल नहीं है, तो बेस इक्वल करने के लिए दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देते हैं हम टू का। यहाँ टू का मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ टू का मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये जो एक ये टू है और ये टू है, यहाँ टू की पावर वन है और यहाँ टू की पावर ये रही। अब जब बेस समान है तो फिर वही बात, घातें जुड़ जाएंगी, तो इन घातों को हम जोड़ देते हैं। तो हम लिखेंगे टू की पावर वन है वो वन लिख लिया, प्लस टू की पावर एक और है हमारी four x plus four upon five. जब आधार समान है दो दो, तो इनकी जो पावर है वो आपस में ऐड हो जाएंगी और टू की पावर बन जाएगी। तो हमने इनको ऐड कर दिया। तो ऐड करने पे हमारा आया, अगर हम फाइव एल सी एम ले लें तो यहाँ हो जाएगा five plus four x plus four which is equal to four x plus nine, five plus four nine upon five. So this is the new power of two. इनकी पावर हो जाएगी अब टू की पावर हो जाएगी ये, और यहाँ पे टू है, इक्वल में टू। अब देखिए इस साइड टू की पावर हमें ये दी हुई है four x plus nine upon five और यहाँ टू की पावर वन है। जब इक्वल के दोनों साइड बेस समान है तो उनकी पावर भी समान होना चाहिए। तो यहाँ हो जाएगा four x plus nine upon five equal होगा वन के। तो four x plus nine, five को यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो ये हो जाएगा फाइव। तो four x equal to five minus nine, so four x equal to हो जाएगा minus four. So value of x is x equal to होगा minus four divide by four, ये जो है नीचे डिवाइड में जा, चला जाएगा। तो वैल्यू ऑफ x आ जाएगी आपकी x equal to minus one. This is our value of x. So thank you for watching, have a good day and please subscribe my channel, and if you have any query please comment on comment box. So thank you.